तो फाइनली आपको बता दें कि इंडियन एयरफोर्स का जो आपका अग्निवीर का जो एग्ज़ाम चल रहा था 24 जुलाई से और आज आपका ख़त्म हो गया है और अब बात करेंगे कट ऑफ़ का कि कितना कट ऑफ़ आपका जा सकता है इस बार का, क्योंकि इस बार का जो पेपर का लेवल था बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेटिव था। मॉडरेट क्वेश्चन आपका ग्रुप एक्स में उठा उठा कर पूछा है। वाई ग्रुप में रागा सेक्शन तो आप कहीं मतलब कि बोलने के लिए मेरे पास शब्द ही नहीं है। बहुत ज़्यादा नॉन वर्बल उठाकर पूछा वहाँ पर वाई ग्रुप के अंदर में। और जो पेपर का लेवल था इंग्लिश, बस इंग्लिश ही आसान था आपका, जिसमें लड़के आसानी से क्वेश्चन कर रहे थे इंग्लिश का। दोनों का हम बात करें वाई में भी और एक्स में भी, काफ़ी मतलब इंग्लिश में ही लड़कों का स्कोर बेहतर हो सकता है। बाकी हमको लग रहा है कि बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह यही स्कोर होगा इन लोगों का, क्योंकि पेपर इस बार बहुत ज़्यादा टफ आया है। क्वेश्चन जो फिजिक्स का पूछा गया है इतना नोमेरिकल था इस बार कि जितना पिछला जितना भी एग्जाम एयरफोर्स का था उसमें इतना नोमेरिकल ही नहीं आ रहा था। पंद्रह प्लस नोमेरिकल हर आपका शिफ्ट में पूछा गया। अगर आपका नहीं पूछा गया तो नीचे कमेंट्स करिएगा। हर शिफ्ट में आप चौबीस से लेके इकतीस तक उठा लीजिए तो हर शिफ्ट में आपका फिफ्टीन प्लस नोमेरिकल आया ही आया है फिजिक्स के। अब बात करते हैं ग्रुप एक्स का मैथ, तो वो भी आपका कैलकुलेटिव था। ऐसा नहीं कि आसानी से आप मैथ बनाकर आ जाएंगे, ऐसा नहीं था। इंग्लिश सेक्शन केवल आपका आसान था जिसमें पंद्रह प्लस हर लड़का कर सकता है। अगर मतलब कि तेरह चौदह भी अगर आप इंग्लिश में करेंगे तो चलिए ठीक है, बट बाकी में आपका थोड़ा बहुत जिनका भी इंग्लिश में कम स्कोर है तो उन लोगों के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है यहाँ पे। ठीक, अब कुछ लोगों का सेक्शनल कट ऑफ भी पार नहीं होगा। दस दस नंबर आपको प्लस लाना ही पड़ेगा, दस या दस से ज़्यादा अगर होगा तीनों में तो जाकर आप निकलेंगे आगे। ठीक, अब देखते हैं कि यहाँ पर कितने लड़कों का रिजल्ट बनता है इस बार, कितने लड़कों के लिए मतलब कि कितने लड़कों का फेज़ टू के लिए कॉल अप किया जाएगा, क्योंकि पिछला बार साढ़े सत्रह हज़ार के करीब लड़कों को बुलाया गया था, तो इस बार कितना आंकड़ा रहता है, कितने लड़कों को बुलाया जा रहा है, क्योंकि इस बार का जो आपका पेपर का लेवल था हमको लग रहा है कि ज़्यादा मतलब कि यही आंकड़ा रहेगा सत्रह से लेकर अठारह तक। ठीक है, सत्रह अठारह हज़ार लड़कों का फेज़ टू के लिए एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। दस तारीख को रिजल्ट आपका आ जाएगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इस बार जो आपका जीडी होगा उसमें आपको जो पेपर दिया जाता है, जहाँ पर आप टॉपिक को पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद आपका डिस्कशन चालू होता है, पाँच मिनट आपको पढ़ने के लिए मिलता है। अब कुछ लोग बोल, बोल रहे हैं इस बार कि आपका मतलब कि टॉपिक को दिया ही नहीं जाएगा, मतलब सिर्फ आप टॉपिक तो मिलेगा बट आप पढ़ नहीं पाएंगे। मतलब कि एक पेपर मिलता था जिसमें आप टॉपिक को पूरा रीड करते थे। इस बार लोगों का कहना यह है कि अब क्या कहाँ से उनका सोर्स लगा है भगवान जाने, मेरे को इतना आइडिया नहीं, बट आप लोग ऑफिशियली ही लेकर चलिएगा, मतलब कि ऐसा ऑफिशियली अपना जो होता है पहले की तरह उसको आपको लेकर चले। ये नहीं कि आप मतलब कि टॉपिक के बारे में सोचेंगे कि पेपर नहीं मिलेगा तो हम तो पढ़ ही नहीं पाएंगे, कैसे होगा क्या नहीं होगा। इन चीज़ों को आपको इग्नोर करना है क्योंकि ये ऑफिशियल नहीं है अभी आपका। लोगों का कहना है कि इस बार आपको टॉपिक जो पैसेज लिख कर पूरा मिलता था वो चीज़ नहीं मिलेगा इस बार, जो पूरा पैराग्राफ आप लोग पढ़ते थे, जैसे कि कोई टॉपिक हो गया, ठीक है, मतलब कि उसको पूरा पढ़कर आप मतलब पाँच मिनट का टाइम मिलता था, पढ़ने के बाद आपका डिस्कशन चालू होता था। तो कुछ लोगों का कहना है कि इस बार नहीं मिलेगा, सीधे आप टॉपिक मिलेगा और उस टॉपिक को आपको देखना है, देखने के बाद आपको डिस्कशन शुरू कर देना है। कुछ लोगों का कहना ये है, बट हमको आपको यही बताना है कि आप ऑफिशियल जो चीज़ें चला आ रहा है आपका वो उसी को फॉलो करना है और उसी को लेकर आगे बढ़ना है। कल आपको हम 65 टॉपिक कराएँगे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। आपके पास टोटल 20 दिन का टाइम बचता है जीडी के लिए और मतलब जो भी आपका फ़ेज़ टू है उसके लिए 20 ही दिन का टाइम बच रहा है। तो 20 दिन में जितना आप हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं दे दीजिए। कुछ लोग अब चले जाएँगे अकेडमी वगैरह में, पैसा बर्बाद हो जाएगा आपका। आपको क्लियर बता रहे हैं कि एयरफोर्स का जो फ़ेज़ टू होता है वो हलवा होता है, कुछ नहीं, जीडी में ही थोड़ा बहुत दम होता है। बाकी आप घर बैठकर अपना सुबह शाम जो रनिंग है उसको करिए, घर पर ही रनिंग करिए, आपका रनिंग बेहतर हो जाएगा। बीस दिन आप दोनों टाइम रनिंग करिए, आपका रनिंग बेहतर हो जाएगा, आप गारंटी मान के चलिए। रहा बात आपका उठक बैठक का, बीस आपका पूरा नीचे बैठिएगा, एक बार उठना है, नीचे पूरा बैठना है, ऊपर उठना है, ठीक है। तो ये आपको लगभग बीस का प्रैक्टिस करना है घर पर आराम से। दस पुशअप मारना है आपका, तो होल्ड वाला पुशअप का प्रैक्टिस करिए और एक नॉर्मल का करिए, तो दस ही पुशअप आपका चाहिए। मे बी इस बार आपका होल्ड कराएँ या ना, क्योंकि इस बार रनिंग होगा आपका, क्योंकि पिछला बार क्या था कि वो कोविड के चलते आपका कदम ताल हुआ था, बट इस बार आपका कदम ताल नहीं होगा, रनिंग कराया जाएगा। प्रॉपर रनिंग का ही आपको प्रैक्टिस करके जाना है। तो रनिंग होगा तो आपका जाहिर सी बात है कि पुशअप में आपको होल्ड नहीं कराया जाएगा, तो नॉर्मल सा पुशअप का प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। अगर आपको होल्ड वाला करना हो तो आप साइड से उसको भी कर सकते हैं, बट इस बार आपका होल्ड नहीं कराया जाएगा, क्योंकि उस बार ज़्यादा लड़कों को आउट करना था तो आपका वो करा रहे थे वे लोग। तो अब बात कर लेते हैं कि जीडी का कल हम आपका शुरू कर देंगे। 20 दिन का हमको टाइम आप दे दीजिए, पूरा 20 डे है हम लोगों के पास टोटल। 20 दिन में आपका पूरा फिजिकल का जितना कहानी वो समाप्त हो जाएगा। बस आपका जो जीडी का दिक्कत है वो क्लियर करेंगे, बाकी फिजिकल पर आपको पूरा ध्यान देना, कैसे क्या करना। अगर आपका रनिंग ठीक ठाक नहीं है तो उसके लिए भी कल आपको हर वीडियो आपको डे वाइज एक एक दिन करके आपको मिलता जाएगा। इससे आपका मतलब जैसे कि पिछला हमने जितना भी फेज़ टू के लिए कवर किया था वो कल से हम शुरू करेंगे, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, ठीक है। और आप जीडी के लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, क्योंकि देखिए इसमें ज़्यादा एसएसबी ये नहीं आपका एनडीए का कि बहुत ज़्यादा हार्ड पूछ देगा आप बाहर हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मल आपको अगर इंग्लिश बोलने आता है, थोड़ा बहुत भी बोलने आता है इंग्लिश, आप बोल देंगे चार पांच लाइन, कोई भी टॉपिक अगर आपको मिले चार पांच लाइन उस टॉपिक के बारे में बस बोलना, उसी में आपका सिलेक्शन हो जाता है। बोलना कैसे है, इंट्रोडक्शन कैसे देंगे, ये चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है और यही चीज़ हम आपको बताएंगे। कल से मिशन शुरू हो जाएगा आपका फेज़ टू का, और आज आपका कट ऑफ का हम बात कर लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगा। तो वाई का जाहिर सी बात है कट ऑफ, क्योंकि नॉन वर्बल उठाकर इतना पूछा कि हालत ख़राब था लड़कों का। तो वाई का जो कट ऑफ होगा आपका थर्टी वन से लेकर आपका थर्टी फाइव, इसमें आपका फाइनल सिलेक्शन तक सीमित रहेगा, मतलब पूरा एनरोलमेंट तक आप क्लियर कर लेंगे। इकतीस से पैंतीस के बीच में अगर आप स्कोर बना रहे हैं तो आप जाहिर सी बात है कि आप वाई ग्रुप को क्लियर कर लिए हैं। थर्टी वन से थर्टी फाइव आपका ये वाई ग्रुप का खट मतलब जो भी कट ऑफ रहेगा थर्टी वन से लेकर थर्टी फाइव तक के बीच में आपका ही कट ऑफ लगेगा ही लगेगा। देखिएगा जब दस को रिजल्ट आएगा तो इकतीस से पैंतीस आपका वाई ग्रुप का, थर्टी वन से थर्टी फाइव। अब बात करते हैं कि आपका ग्रुप एक्स का कितना जाएगा, thirty four to thirty eight आपका ग्रुप एक्स रहेगा। चौंतीस से लेकर अड़तीस नंबर के बीच में आपका ग्रुप एक्स का कट ऑफ जो कि टकरा जाएगा। देखिएगा दस को रिजल्ट आएगा तो कितना आएगा, thirty four to thirty eight आपका ग्रुप एक्स एंड थर्टी वन से आपका थर्टी फाइव ग्रुप वाई। ये मेरा आपका ओपिनियन है मेरा कट ऑफ का। मे भी आपका ग्रुप एक्स का और भी थोड़ा बहुत एक दो नंबर कम जा भी सकता है, क्योंकि फिजिक्स रुलाया है, आपको नहीं पता है तो जो भी पढ़ने वाला भी लड़के इस बार वो करा है फिजिक्स कितना भयानक लेवल से क्वेश्चन पूछा है। और आपका ये मैथ का तो बात ही छोड़ दीजिए, मैथ बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव था, आसानी से टच नहीं हो रहा था। तो चौंतीस नंबर से लेकर अगर आपने थर्टी एट टच किया है तो आप मान के चलिए कि आप ग्रुप एक्स के लिए बेहतर स्कोर कर लिए, मतलब कि thirty four to thirty eight आपका group X and thirty one to thirty five आप ग्रुप वाई का आपका लगेगा। फिर से एक बार रिपीट करते हैं जो आ, समझ नहीं पाए, इकतीस से लेकर पैंतीस तक आपका ग्रुप वाई का और चौंतीस नंबर से लेकर थर्टी एट नंबर तक आप ग्रुप एक्स का इतना ही कट ऑफ रहेगा, thirty four to thirty eight X, thirty one to thirty five आपका वाई। मतलब कि जो भी ग्रुप एक्स एंड वाई का कट ऑफ होगा वो आपका अंडर फोर्टी रहेगा, ऊपर नहीं जाएगा। तो अगर आपने इससे ज़्यादा कर लिया है स्कोर तो आप तो निश्चिंत रहिए। अगर आपने पैंतीस प्लस वाई में मार दिया है तो बेहतर है, आप एकदम फाइनल तक टच कर गए हैं, बढ़िया है एकदम, क्योंकि वाई में फाइनल कट ऑफ बढ़ता ही नहीं है। फाइनल जितना भी आपका कट ऑफ आएगा ना एग्जाम वाला, उससे एक से डेढ़ नंबर आपका इंक्रीज करता है। मतलब कि इकतीस से पैंतीस तक अगर आपने मतलब कि मान के बहुत हो जाएगा ये, इकतीस से पैंतीस आपका वाई के लिए इनफ हो जाएगा। रहा बात एक्स का, वो आपका thirty four to thirty eight बिल्कुल टकराएगा, क्योंकि इस बार क्वेश्चन का जो बहुत भयानक लेवल था, तो आप चालीस का प्लस का ऊपर, मतलब चालीस प्लस ऊपर का उम्मीद कोई भी नहीं कर सकता है। एक मतलब कि किसी से भी पूछिएगा तो हंस देगा आपके, चालीस प्लस हो ही नहीं सकता इस बार। चलिए तो ठीक है, मिलते हैं कल से आपका रेगुलर वीडियो आना शुरू हो जाएगा। टॉपिक वाइज आप चलेंगे, ठीक है। दो टॉपिक कैसे, मतलब कि बीस दिन का टाइम बच रहा है तो तीन टॉपिक आप लेकर चलें, एक दिन में तीन टॉपिक आप क्लियर करें। और कुछ टॉपिक जो होगा आपका नया भी रहेगा, जैसे कि कॉमनवेल्थ गेम्स आपका चल रहा है तो हो सकता है इसको भी इंक्लूड कर ले आपका, ओलंपिक को भी इंक्लूड कर ले जो पिछला बार हुआ था। तो कुछ गेम्स से भी आपका पक्का एक तो रहेगा टॉपिक, और बाकी प्रीवियस तो रहेगा ही रहेगा जो आता रहता है, ठीक है। ओल्ड एज होम जैसे आपका टॉपिक हमेशा पूछता रहता है, ठीक है, ये सब आएगा आपका।
प्राइवेटाइजेशन जो हो रहा है इंडियन रेलवे का, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक रहता है आपका। वुमेन एम्पावरमेंट आपका एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहता है। तो बहुत कुछ ऐसा टॉपिक है उसको बार बार वो एयरफोर्स क्या करता है, पूछ लेता है। उस टॉपिक को हम लोग डेली तीन तीन टॉपिक के हिसाब से बीस तिहाई साठ, मतलब कि साठ टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा। जो हमारा पैंसठ टॉपिक का लिस्ट है वो आपको कल मिलेगा। तीन टॉपिक एक दिन का टारगेट लेंगे आप लोग। और telegram पर आपका वॉइस चैट में आपका डेली डिस्कशन होगा। अग्निवीर से एक ग्रुप बना हुआ है एयरफोर्स का, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको दे देंगे, ज्वाइन फटाफट कर लीजिएगा। मिशन अग्निवीर से ग्रुप है वो, जिसमें लड़के जीडी स्टार्ट कर चुके हैं। डेली एक टाइम फिक्स होगा, आप आएंगे, डिस्कस करेंगे, वहाँ पर टॉपिक मिलेगा आपको यूट्यूब पर, यहाँ पर रिवाइज करिएगा ग्रुप में आकर, या तो आप अपने घर पर या कहीं पर भी उस टॉपिक को रिवाइज कर लीजिएगा। आप शीशा के सामने खड़ा होकर या तो डिस्कशन करना होगा तो telegram में ज्वाइन होकर आ जाइएगा। चलिए ठीक है, फर्स्ट टाइम अगर आप आए तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और नए लड़कों तक पहुँचे जो एग्ज़ाम दिए हुए हैं, ताकि उनका भी हेल्प मिल जाए। क्योंकि कल से फेज़ टू का हम लोग स्टार्ट कर देंगे अपना पूरा भयानक लेवल से तैयारी। कहीं नहीं जाना है आपको, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा। फिजिकल हलवा है यहाँ पर, बस जीडी में फोकस करना है आपको, ठीक है।